नमस्कार, sanju Ka kitchen में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं अरहर की दाल की और methi की बहुत ही टेस्टी सी खिचड़ी। इसको बनाने के लिए हमने रख लिए हैं कुछ सामान। उसमें हमने रख ली है ये दाल, ये अरहर की दाल है, इसे धुल के साफ करके हमने रख ली है। ये हाफ कटोरी है। और इधर ले लिए हमने एक अदरक का टुकड़ा और चार हरी मिर्ची और दो तीन कली लहसुन की, इनका हमें पेस्ट बना लेना है। और ये हमने मेथी दाना ले लिया है, ये आधा घंटा पहले पानी में भिगो दिया था और इसमें ब्लैक से कलौंजी के दाने गिर गए थे तो हमने निकाले नहीं हैं, वही दिख रहे हैं। और ये हमने ले ली है एक कप बासमती चावल, इसे भी पानी में धुल के भिगो दिए हैं। और आप घर के चावल को भी ले सकती हैं, जो घर में यूज, जो खाने में यूज करते हैं, उससे भी अच्छी टेस्टी खिचड़ी बनके तैयार होगी। और इधर बनाने के लिए खिचड़ी हमने एक रख लिए हैं कुकर। कुकर को हम गर्म होने देते हैं, तब तक ये पानी, methi का पानी जो है निकाल के रख लेती हूँ बाहर methi को पानी से। और ये methi का पानी यूज करना चाहें तो कर सकती हैं, जैसे साफ़ हो पानी। और ये हमने मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है, सरसों का तेल। आप इसमें घी में भी बना सकते हैं, अच्छी खिचड़ी बनके तैयार होगी। और उसमें थोड़े से डालेंगे हमने जीरा साबुत, और इसमें डालेंगे लहसुन, अदरक और मिर्ची का पेस्ट। और मिर्ची की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं, बच्चों के लिए बनाएँ तो थोड़ा से मिर्ची की क्वांटिटी कम कर दें, बड़ों के लिए बनाएँ तो बढ़ा सकते हैं मिर्ची की क्वांटिटी। तो पकाते हैं इसे लहसुन प्याज का पेस्ट और जीरे को। जब थोड़ा सा पक जाता है तो इसमें सारी methi डालते हैं। methi हमने दो चम्मच लिए थे, जो नाश्ते वाला चम्मच होता है उससे दो चम्मच लिए हैं। और ये पानी में भिगो दिए थे। आप इसे चार पाँच घंटे के लिए भी भिगो सकते हैं। ये हमने दो आधे घंटे पहले ही भिगोई थी। और ये पकने देते हैं। और इसी समय पर हम डाल देंगे, जब ये पकने लगते हैं दाल को। ये घर की बनी हुई दाल है, आप मार्केट की भी दाल ले सकती हैं बिना छिलके वाली। और ये हमारी घर की बनी हुई दाल है, वही उसी दाल में बनाएँगे। और मिलाते हुए थोड़ा सा इसे पका लेंगे। जो ये चावल का पानी निकाल दिए हैं और चावल को भी इसी समय डाल देते हैं जब थोड़े से हमारे दाल मसाले पक जाते हैं। और ज़्यादा कुछ मसाले इसमें कोई नहीं है, सिर्फ वही खिचड़ी वाले मसाले हैं और अच्छी टेस्टी सी लगने वाली खिचड़ी है। और चावल, दाल और methi को सब मिला दिए हैं। और एक कप मेरा चावल था तो इसमें हम ये ढाई कप पानी डालेंगे। एक कप पानी हो गया।
अगर आप चावल को ज़्यादा देर भिगोती हैं, अच्छे से फूल जाता है तो आप पानी की क्वांटिटी कम डालिएगा। दो दो कप हो गया है पानी और इसमें दाल है अरहर की, ये पानी पिएगी यानी सोखेगी तो इस पर हम थोड़ा सा पानी और आधा कप डालेंगे। ये देखिए, इन चावलों में पानी की क्वांटिटी ज़्यादा नहीं लगती है, कम ही लगती है और स्वाद अनुसार डाल देंगे इस समय पर नमक। और बहुत अच्छी सी खिचड़ी बनके तैयार होती और इसे सभी लोग खाना पसंद करते हैं और बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाती है। आप इसे गर्मियों में, सर्दियों में सब में खा जा सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं इसमें। और इसी समय पर हम डाल देंगे धनिया, हरी पत्ती और ये इसी समय डाल देंगे क्योंकि हमारे धनिए की जो खुशबू है, जो धनिया पत्ती है, पूरे खिचड़ी में अच्छे से मिल जाएगी। और इस तरीके से लगा देती हूँ ढक्कन, स्लो आँच पे पकाएँगे, एक सीटी का आने का इंतज़ार करती हूँ। और ये देखिए पक्के तैयार हो गई है, इसे अब हम निकालेंगे। बहुत अच्छी सी खिचड़ी बनके तैयार हो गई है। और अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसी प्लेट में निकालती हूँ, ये बड़ी अमी सी हमारी अच्छी सी खुशबूदार खिचड़ी बनके तैयार हुई है। और निकाल लेती हूँ पहले एक प्लेट में खड़ी खड़ी सी। आप कोई भी चावल में बना सकते हैं। और ये इसमें जाएगा थोड़ा सा देसी घी। और ये लाजवाब खिचड़ी बनके तैयार हो गई है। आप खा सकती हैं, ठंडियों में भी खा सकती हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं कि चावल है इसमें कोई दिक्कत है नहीं दिक्कत आएगी। और मेरी वीडियो को देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you, धन्यवाद।